हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप ms office 2019 कैसे free me download करेंगे। ये भी बिल्कुल फ्री ही है, तो आप यहाँ पे हम बिल्कुल सही तरीका बताएंगे जिससे आप बहुत ही आसानी से आप download कर पाएंगे। सबसे पहले कंट्रोल पैनल को आप ओपन कर लीजिए। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आप प्रोग्राम एंड अनइंस्टॉल पे क्लिक कर देना। फिर इसके बाद आप आ जाना प्रोग्राम एंड फीचर पे। यहाँ पे क्लिक होने के बाद आप यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो भी आप में इंस्टॉल होगा उसको हम अनइंस्टॉल करेंगे। राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल आ जाएगा, तो यहाँ से ओके कर देंगे, यानी यस। फिर यहाँ से अनइंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। क्लिक होने के बाद ये अनइंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगी और ये जो भी ये देखिए डन अनइंस्टॉलिंग क्लोज़ कर देंगे। तो यहाँ से एमएस ऑफिस हट गया है, यानी रिमूव हो गया है। तो यहाँ से हम क्लोज़ कर लेंगे। अब सबसे पहले क्या करना होगा, हमें एक ब्राउज़र ओपन करना होगा। तो हम यहाँ से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र है, इसको हमने क्लिक करके ओपन कर लिया। यहाँ पे हम सर्च करेंगे ऑफिस डेवलपमेंट टूल। तो यहाँ पे सर्च हो गया। सबसे पहले आपको मिल जाएगा download office development tool, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक होने के बाद ये आपके सामने इस तरह पेज आ जाएगा। इसको मैक्सिमाइज़ कर लिए और स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे download मिल जाएगा। और यहाँ से फाइल को आप क्या कर लीजिए, download कर लीजिए। download करने के बाद ये तुरंत download हो जाएगा, क्योंकि three point six M B का है, तो ये तुरंत download हो जाएगा। आप स्क्रॉल करके और नीचे आ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सिस्टम की रिक्वायरमेंट बताया कि सिस्टम में इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे विंडोज़ टेन, विंडोज़ एट भी इसमें काम करेगा और चौंसठ बिट ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। यहाँ पे इसको हम क्लोज़ कर लेते हैं। क्लोज़ होने के बाद यह यहाँ से आप download ये चेक कर सकते हैं कहाँ पे download होके गया है। और यहाँ से इसकी एक copy कर लेंगे। यहाँ से हमने राइट क्लिक किया। राइट क्लिक होने के बाद आपके सामने अभी ये प्रोसेसिंग हो रहा है थोड़ा सा। यहाँ पे copy का ऑप्शन नीचे आ गया। यहाँ से copy या आप कंट्रोल सी भी कर सकते थे। यहाँ से हम वापस आ गए। यहाँ पे डेस्कटॉप पे हम क्या करेंगे, एक फोल्डर क्रिएट करेंगे। यहाँ पे आ जाएंगे राइट क्लिक करके न्यू, और यहाँ पे फोल्डर लिखा है तो यहाँ से एक फोल्डर क्रिएट कर लेंगे। और इसका आप जो भी नाम रखना चाहते हैं, एनी नेम कोई भी ले सकते हैं। नेम लेने के बाद जो अभी हमने copy किया था उसको यहीं पे राइट क्लिक करके Paste भी कर लेंगे और इसको डबल क्लिक करके ओपन भी करेंगे। यहाँ से येस कर देंगे। येस होने के बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है एक्सेप्ट कर लेंगे। क्लिक होने के बाद यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। फिर यहाँ पे आपसे वो जो भी आपने फोल्डर बनाया था उसको हम चूज कर लेंगे। यही हमने ऑफिस बनाया था, इसको सेलेक्ट करके हमने ओके कर दिया। तो फाइल क्या होगी, उसी में एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। यहाँ पे लिखा भी है फाइल एक्सट्रैक्ट है सक्सेसफुली। अब इसको हम ओपन कर लेंगे उस फोल्डर को जिसमें हमने एक्सट्रैक्ट किया फाइल को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं office 2019 भी है, तो उसको हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करके यहाँ पे आएंगे, शिफ्ट बटन को दबा के राइट क्लिक करना है माउस का।
इसी तरह करना है, यानी शिफ्ट बटन दबा के राइट क्लिक करेंगे और ओपन PowerShell Window आ जाएगा। तो इसमें क्या करना होगा, आपको यहाँ पे एक हम कोड दे देंगे, उसको आप डायरेक्टली Paste कर लेना है। यहाँ पे हम उसमें डिस्क्रिप्शन में दे देंगे ये कोड, वहाँ से आप copy करके Paste कर लेना। तो यहाँ पे हमने Paste कर दिया वही copy करके और इंटर कर देंगे। तो यहाँ पे एस पूछेगा तो यहाँ से हम यस कर देंगे। इसके बाद ये इंस्टॉलिंग शुरू हो जाएगी इसका 2019 का एमएस ऑफिस। और एक कुछ टाइम बाद जितना आपका स्पीड होगा नेट का उसी के हिसाब से download हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं अब हमारा ये पूरा download हो चुका है लगभग। और यहाँ पे देखिए पूरा इंस्टॉल भी हो चुका है। और यहाँ से हम इसको क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद अब यहाँ पे सर्च पे आ जाते हैं कि हमारे में एमएस ऑफिस इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, पहले आप सर्च कर लीजिए, खोज लेते हैं, स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। तो यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आए, यहाँ पे देखिए एक्सेल आ गया है। तो एक्सेल को हम ओपन कर लेते हैं। ओपन होने के बाद प्रोसेसिंग ले रहा है थोड़ा सा। तो ये देख सकते हैं एक्सेल office 2019 ये देखिए पूरा ओपन हो रहा है। और यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, और इसको आप लाइफ टाइम यूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। ये यहाँ से हमने मैक्सिमाइज कर लिया और यहाँ से आपको दिखा भी देते हैं पूरा परफेक्टली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप चेक भी कर लेना है और लाइफ टाइम यूज कर पाएंगे। और यहाँ से एक ब्लैंक वर्कबुक ले लेते हैं क्लिक करके, आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो हमने एक ब्लैंक पे क्लिक किया और यहाँ पे देख सकते हैं सारे फीचर इनेबल हैं, ठीक है। आप कोई भी फीचर को यूज कर सकते हो। और अगर ऐसी वीडियो आपको देखनी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। और अगर किसी में भी आपको दिक्कत लगता है कि सही से हमारा इंस्टॉल नहीं है, हमें न्यू वर्जन चाहिए, तो आप क्या करिए, इस तरह जो भी हमने स्टेप बताए हैं उसको फॉलो करके आप बहुत ही आसानी से अपने में एमएस ऑफिस को download कर सकते हैं। यहाँ से देख सकते हैं कि 2019 प्रोफेशनल प्लस इसमें इंस्टॉल्ड हो चुका है। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करो।